तो देखिए, ये है ladakh की वर्ल्ड फेमस Pangong Lake, दुनिया की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक। यहाँ आइए और इसकी सुंदरता का आनंद लीजिए जैसे मैं ले रही हूँ। वाह!
ladakh सीरीज़ के इस एपिसोड में हम आपको लेकर के चल रहे हैं Pangong Lake. Pangong तक पहुंचने के कई मार्ग हैं। पहला है चांगला के थ्रू, दूसरा nubravalley में श्योक नदी का रास्ता और तीसरा है वारिला होते हुए। आज हम जा रहे हैं चांगला पास होते हुए। चांगला दुनिया का तीसरा सबसे ऊंचा मोटरेबल पास है और यह फेमस Pangong Lake के लिए एक एंट्री गेट का काम करता है। यहाँ पर चारों तरफ बर्फ से ढकी हुई चोटियाँ और वैली का जो दृश्य है वो काफ़ी ही ज़्यादा अट्रैक्टिव है और इसकी जो हाइट है वो सी लेवल से पाँच हज़ार तीन सौ साठ मीटर है, जो कि काफ़ी ऊपर है और यहाँ पर थोड़ा सा ऑक्सीजन लेवल भी कम हो जाता है। So we need to be a little bit careful. Changla pass का नाम एक चांगला बाबा संत थे, उनके नाम पर रखा हुआ है और यहाँ पर एक मंदिर भी है जो उन्हीं को डेडिकेटेड है। ये पास करीब पंद्रह किलोमीटर लंबा है। इस जगह पर एक कैफेटेरिया भी है जहाँ पर रुक कर के लोग थोड़ी देर कुछ खाते पीते हैं और इस जगह का आनंद लेते हैं। बहुत ही खूबसूरत है ये जगह और हमने भी यहाँ पर थोड़ी देर रुक कर के गरम गरम कॉफ़ी और मैगी का आनंद लिया। यहाँ आकर के आप चांगला बाबा मंदिर के भी दर्शन कर सकते हैं और जिसका रख रखाव भी इंडियन आर्मी के द्वारा ही किया जाता है। चांगला पास से होते हुए अब हम बढ़ रहे हैं pangong की तरफ और रास्ता बेहद उबड़ खाबड़, लेकिन ये जो रास्ता है ये बाइकर्स के लिए सबसे बड़ा अट्रैक्शन है क्योंकि ये जर्नी उनको बहुत ही ज़्यादा एडवेंचरस लगती है और ख़ास तौर पर इसी के लिए वो बाइक से ladakh आना चाहते हैं। और इन रास्तों से होते हुए अब हम बढ़ रहे हैं pangong की तरफ।
तो इस वक्त हम pangong के रास्ते पर हैं and this place is so beautiful कि मैं खुद को रोक नहीं पाई और मैंने ड्राइवर को बोला कि भैया please stop the car for a while, ताकि मैं इस जगह को महसूस कर सकूं, इस खूबसूरती को देख सकूं। इतना अच्छा लग रहा है यहाँ पर और इसको आप सिर्फ यहाँ आकर के ही महसूस कर सकते हैं।
Ladakh जैसी जगह में जहाँ पर वेजिटेशन करीब करीब ना के बराबर है, वहाँ पर ताज़े फल और सब्जियाँ जिनका हमने आनंद लिया रास्ते में जब हम लंच के लिए रुके।
जुले राजमा, चावल, मिक्स वेजिटेबल, अचार, दही, चपाती।
हमारे को ट्रैवलर्स भी हमारे साथ हैं और हमने वहाँ पर सिचुएटेड एक नर्सरी को भी देखा जहाँ पर इस तरह से ताज़े फल और सब्जियों को उगाया जाता है और ये अपने आप में एक बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस था। leh से pangong तक का जो रास्ता है वो इतना खूबसूरत है और हर थोड़ी देर पर आपको एक नया लैंडस्केप दिखाई देता है और इन रास्तों से होते हुए ये जो जर्नी है वो अच्छा खासा समय है, लेकिन वो बहुत जल्दी निकल जाता है और आप pangong तक पहुंच जाते हैं। और अब जैसा कि आप देख पा रहे हैं सामने Pangong Lake दिखाई देने लगी है और साथ ही साथ यहाँ पर जो रहने के लिए अरेंजमेंट्स हैं, टेंट्स हैं, होटल्स हैं और ये सारे टेम्प्रेरी अरेंजमेंट हैं, ऐसा नहीं है कि कोई परमानेंट स्ट्रक्चर आपको यहाँ पर नज़र आएगा। और इसमें आपको अगर रुकना है तो आपको पहले से ही बुकिंग कराकर यहाँ पर आना होता है, क्योंकि कई बार इस जगह पर अगर आप पहुँचते हैं तो वहाँ पर अवेलेबिलिटी नहीं होती है।
So finally we have reached our dream destination in Ladakh, that is the Pangong Lake. ये देखिए मेरे पीछे कितनी खूबसूरत ये लेक, दिन में हर समय इसका रंग बदलता रहता है। बहुत सारी खास बात है और सबसे खास बात ये दुनिया की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। इस लेक का साठ परसेंट हिस्सा जो है वो China में है और इसी लेक में से बीच में से एल ए सी गुजरती है जो भारत और चीन को डिवाइड करती है। बहुत खूबसूरत लेक है, इसके बारे में और बहुत सारी ऐसी बातें हैं मैं आपको बताऊंगी, लेकिन फ़िलहाल इस जगह पर अब मैं इस लेक का आनंद लेने जा रही हूँ, इस पूरी जगह का आनंद लेने जा रही हूँ। ये बियॉन्ड इमेजिनेशन है, इसकी खूबसूरती को शब्दों में बयान करना बहुत मुश्किल है। It's beautiful. Wow.
मतलब आप ऐसी जगह पहुंच गए हैं जहां पे आप हर कुछ वो चीज़ करना चाहते हैं जो शायद आप डेली लाइफ में नहीं करते हैं। और उसका एक <laughs> लाइव एविडेंस आप देखिए, सूर्य नमस्कार ढलते हुए सूरज के सामने सूर्य नमस्कार करते हुए beautiful Aditi and her better half Rohit.
Pangong lake famous हुई थी मूवी थ्री इडियट्स के बाद और मूवी से जुड़े हुए कुछ प्रॉप्स हैं जो यहाँ पर आपको दिखाई देंगे और वहाँ पर लोग फ़ोटोज़ लेते हैं, फ़ोटोज़ क्लिक करवाते हैं और वो जो फेमस डायलॉग है ऑल is well, उसको भी यहाँ पर आपको बहुत लोग बोलते हुए नज़र आ जाएंगे। We stayed in these tents only और अब हम जा रहे हैं मॉर्निंग वॉक के लिए। सुबह का समय है, ठंड बहुत ज़्यादा है।
Good morning everyone, एक बार फिर से Pangong Lake से I am welcoming you all. और इस समय सुबह के साढ़े पाँच बजे हैं, ठंड बहुत है और मैंने ये मास्क लगा रखा है not because of Covid but because of wind. इतनी ठंडी हवा है यहाँ पर, इतनी ठंड है, तो it's a kind of protection. और सनराइज़ होने वाला है, शायद हो भी चुका है पीछे, और ये सामने पहाड़ियों के बीच में से अभी कुछ ही देर में सन ऊपर आएगा, लेकिन अभी से उसकी जो किरणें हैं वो इस सामने वाली पहाड़ियों पर पड़ रही हैं, जो कि बहुत खूबसूरत लग रहा है। और इस समय चारों तरफ इतना सुंदर एटमॉस्फेयर है, ठंड है खूब, ठंडी ठंडी हवा चल रही है और can't tell you how beautiful it is.
I would suggest कि जब भी आप pangong आए वहाँ पर एक दिन तो ज़रूर स्टे करें, क्योंकि सुबह और शाम दोनों समय जो pangong की खूबसूरती है वो देखने के काबिल है। तो जब भी आप ऐसा प्लान बनाते हैं घूमने के लिए, lehladakh trip के लिए, तो आप अपने आइटनरी में एक दिन का स्टे pangong में ज़रूर रखें।
Pangong lake के साथ हमारा आज का ये सफ़र अब यहीं पर ख़त्म होता है। कल हम आपको लेकर के चलेंगे nubravalley. तब तक please be with us, keep following us और अपना बहुत ख्याल रखिए। Bye bye, take care.